दोस्तों, प्यारे देश्वाशियों, नमस्कार, मैं शामरंगिला, कॉमेडियन हूँ और आज आपसे मन की बात करने आया हूँ आप सब के मन में सवाल है कि जो हम न्यूज में सुन रहे हैं, क्या शामरंगिला ये सत्य बोल रहा है? कई मजाग तो नहीं है, कॉमेडियन है तो मजाग कर रहा होगा, लेकिन दोस्तों ये मजाग नहीं है, मैं वारानसी से चुनाव लड़ रहा हूँ, और मोदी जी के सामने लड़ रहा हूँ दोस्तों आप सोच रहे हैं कि इसकी क्या जुरूरत पड़ी, शामरंगिला वहां क्यों चुनाव लड़ रहा है, मोदी जी है वो तो परदानमंत्री है, तो दोस्तों भारत का लोकतंत्र जो है, उसमें कोई भी चुनाव लड़ सकता है, और मैं जो चुनाव लड़ रहा लोग वोट किसको देंगे, अगर एक व्यक्ति भी किसी के विरोध में वोट देना चाहता है, तो उसको अधिकार है वोट देने का, एबियम पे नाम तो हो किसी का, लेकिन मुझे ये डर है कि कहीं वहां भी ऐसा ना हो, तो मुझे लगा कि संशिदी छेतर वारानसी में जा और साथियों, अब बहुत जल्द वारानसी आ रहा हूं, और जैसे कि मोधी जी ने कहा है, भाई यो बहनो, जो जिस भासा में समझेगा, मैं उसको उसी की भासा में जवाब दूँगा, तो दोस्तों मैं भी मोधी जी को उनी की भासा में जवाब देने के लिए आ रहा हूं चुनाव को लेकर दोस्तों मैं उत्साहित तो हूँ लेकिन मैं पहली बार लड़ रहा हूँ तो आप सब का मुझे सयोग चाहिए होगा जैसे आप सब का प्यार और सयोग मिल रहा है वैसे मुझे और भी सयोग चाहिए होगा क्योंकि मुझे यह नहीं पता है कि चुनाव में कि दाखिल करते हैं वहां पर कारे कैसे करते हैं ग्राउंड लेवल पर कैसे तो मुझे आप सब से तन मन और धनकी होकता होगी मेरे पास Electoral Bond नहीं है मैंने किसी जिल ले यह नहीं है तो मुझे प्रकार से मुझे संप्रक कर सकते हैं और वाकी लोगों से भी कहना चाहूंगा किתח नीजी सदोस्तों दोस्तों मैं बाकी के अपडेट वठों के साथ, और चीज़ए नोग।